तो ये है I is equal to delta minimum plus A by two R की वैल्यू क्या है? ए बाई टू तो अगर हम स्नेल्स लॉ अप्लाई करेंगे तो एक एक स्नेल्स लॉ का इक्वेशन ऐसा लिखा था कि sine I is equal to mu into sine R तो स्नेल्स लॉ अप्लाई करने से हमारे पास म्यू की वैल्यू आएगी mu is equal to sine I by sine R I की वैल्यू ये del min plus A by two और आर की वैल्यू ए बाई टू तो यहाँ से हमारे पास म्यू का एक बहुत ही इक्वेशन यूजफुल इक्वेशन आ जाता है, जिसको कई बार ये delta minimum plus A divided by two divided by sine A by two तो ये हो जाएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ठीक है? जैसे तो कई बार डेल्टा मिनिमम दिया हुआ होगा, जैसे मान लो कि जैसे मान लेते हैं कि हम फाइंड करते हैं क्वेश्चन लेते हैं कि for a prism if A is equal to question लिखते हैं इसका A plus del M by two divided by sine A by two तो एक क्वेश्चन लिखते हैं कि फॉर एनी prism क्वेश्चन ये है कि for any prism A is equal to sixty degree A is equal to sixty degree और N is equal to root seven by three n is equal to root 7 by 3 find the minimum possible value of angle of incidence. Find minimum possible of angle of incidence. कि ray is refracted. Ray is refracted from other face. Minimum possible. ये है ये है. Minimum possible angle of incidence so that ki ray is refracted from the other face. Other face and find delta minimum. Find minimum possible angle of deviation. तो अभी डेल्टा मिनिमम बता दो। हम्म। मिनिमम बता दो, डेल्टा मिनिमम। पहला है कि मिनिमम एंगल ऑफ़ इंसिडेंस हमें फाइंड करना है, फाइंड द मिनिमम पॉसिबल, सबसे कम आई मिनिमम और डेल्टा मिनिमम, दो चीजें हैं। तो मैं अभी डेल्टा मिनिमम बता दो, आई मिनिमम मैं अभी बता रहा हूँ। डेल्टा मिनिमम के लिए ये इक्वेशन है, हमें क्या गिवन है? हमें म्यू गिवन है और ए गिवन है। तो यहाँ से लिख सकते हैं इस इक्वेशन को, म्यू दे दिया गया तो sine A by two, sine A by two into mu is equal to sine A plus del M by two. तो sine A by two, A की वैल्यू सिक्सटी डिग्री, तो ये हो जाएगा थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री का मतलब हो जाएगा sine thirty one by two into mu हो जाएगा root seven by three, root seven by three. तो यहाँ से हो जाएगा साइन, यार ये कुछ आएगा नहीं क्या, हम्म, हम्म, क्या किया जाए, हम्म, अच्छा उस आई मिनिमम के लिए डेल्टा मिनिमम फाइंड करना है इसमें, आई मिनिमम के लिए डेल्टा मिनिमम, आई मिनिमम के लिए डेल्टा मिनिमम, ठीक है, सिर्फ इस पर्टिकुलर केस के लिए, general, general angle of incidence के लिए नहीं है, ठीक है। देखो देखो ऐसा नहीं करेंगे, ये आई मिनिमम के लिए हमें देखना है। अच्छा पहले तो इस स्टेटमेंट का मतलब देखो समझना होगा। पहला जो है वो ये गिवन है कि हम मिनिमम एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना हो सो that कि दूसरे फेस से लाइट रिफ्रैक्ट हो, लाइट रिफ्रैक्ट हो। लाइट रिफ्रैक्ट होने का मतलब क्या हुआ कि सेकेंड फेज से क्या रिफ्रैक्ट नहीं भी हो सकती है। ये क्वेश्चन एज इट इज रहने देते हैं, उसको अभी ऐसे सॉल्व करते हैं। देखो A is equal to sixty degree given है, A is equal to sixty degree given है, थोड़ा सा थोड़ा अटेंटिव हो जाओ। ए जो है सिक्सटी डिग्री गिवन है, A is equal to sixty degree और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है रूट सेवन बाई थ्री। तो ऐसा दिया हुआ है कि minimum angle of incidence for which light is refracted from second face, second face से रिफ्रैक्शन होना चाहिए। तो क्या ऐसा भी कोई केस हो सकता है कि रिफ्रैक्शन ना हो? हाँ, ऐसा केस तो हो सकता है। कब? जब यहाँ पे टी आई आर हो। क्यों यहीं पे टी आई आर होगा? क्योंकि ये डेंसर से रेयरर में जाएगी। यहाँ पे टी आई आर होने का कोई चांस नहीं है, यहाँ टी आई आर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लाइट तो एयर से ग्लास में जाएगी, तो यहाँ टी आई आर नहीं होगा, यहाँ टी आई आर के चांसेस हैं। तो हमारा टारगेट क्या है कि सेकंड फेज पे रिफ्रैक्शन हो, इसका मतलब टी आई आर ना हो। तो टी आई आर ना होने के लिए ऐसे सोचोगे, देखोगे, थोड़ा इक्वेशन अपने दिमाग पे थोड़ा जोर डालोगे और इक्वेशंस को याद करोगे। ये था हमारा आई, ये था आर वन और ये था are to और ये है ई।
तो पहली चीज ये देखना है कि R one plus R two तो है constant, R one plus R two है कांस्टेंट। अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करते हैं तो आर वन इंक्रीज होता है, सीधे सीधे स्नेल्स लॉ से आर वन इंक्रीज होता है बट सम है कांस्टेंट तो are to decrease होता है। Are to decrease होगा तो ई की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। मतलब अगर आई इंक्रीज करते हैं तो ई डिक्रीज होता है, I increase करते हैं, ई इंक्रीज होगा, आई अगर बढ़ता जाएगा, यहाँ से आई की वैल्यू कहाँ से कहाँ बढ़ सकती है, आई की वैल्यू जब बढ़ सकती है जीरो से लेकर नाइन्टी तक, जीरो से नाइन्टी तक, तो ई की वैल्यू कम हो रही है। तो ई की वैल्यू कम होती जा रही है, मतलब क्या है, ई की वैल्यू कहाँ से कहाँ जा सकती है, जीरो से नाइन्टी तक। तो ये क्या है, अगर हम ये देखते हैं कि भाई अगर ये कब टी आई आर नहीं होगा, जब यहाँ पे एंगल क्रिटिकल एंगल पहुँच जाए, तब इधर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, तब REFRACTION नहीं होगा, क्या हो जाएगा, टोटल इंटरनल REFRACTION हो जाएगा। तो उस केस में अगर सोचते हैं कि भाई अगर हमें यहाँ पे ये कराना है, टी आई आर कराना है, तो जो are to की वैल्यू होनी चाहिए वो are to refract होना चाहिए। तो REFRACTION होने के लिए are to की वैल्यू किससे छोटी होनी चाहिए, लेस देन और इक्वल टू क्रिटिकल एंगल, तभी रिफ्रैक्ट होगा सेकेंड फेज से। मतलब क्या है कि are to की जो मैक्सिमम वैल्यू है, are to की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी हो सकती है, are to by theta से छोटा हो तो मैक्सिमम क्या हो सकता है, उसके बराबर हो सकता है। समझ पा रहे हो? कंडीशन क्वेश्चन में क्या है, सुनो ध्यान से, कि सेकेंड फेज से REFRACTION हो, REFRACTION होने की कंडीशन मतलब टोटल इंटरनल REFRACTION ना हो, तो REFRACTION होने के लिए कब टी आई आर नहीं होगा, जब ये एंगल क्रिटिकल से छोटा होगा। मैक्सिमम कितना हो सकता है, मैक्सिमम उसके बराबर हो सकता है। तो ऐसे केस में अगर डेंसर मीडियम का एंगल क्रिटिकल के बराबर होगा तो क्या ये बता सकते हो कि ये एंगल कितना होगा, ई की वैल्यू, यहाँ से आई की वैल्यू ये जो है क्रिटिकल के बराबर है, तो ये क्या है, ये 90 है, यही तो था ना। डेंसर मीडियम में अगर क्रिटिकल होगा तो रेयरर में 90 डिग्री होगा, यही क्रिटिकल की प्रॉपर्टी है, तो क्रिटिकल हो गया। तो ये आर वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, क्या आर वन की वैल्यू ए माइनस क्रिटिकल होगा, इसके करस्पॉन्डिंग ये आई की वैल्यू होगी।
समझे? ये समझ पाए?
Thirty
क्या क्या? बोलो।
thirty degree
thirty degree.
thirty degree
हाँ हाँ ये तो थर्टी डिग्री होगा। कैसे?
वो नाइन्टी होगा तो वो आर वन भी are to भी नाइन्टी होगा।
Are to ninety होगा? नहीं? Are to ना
मतलब ई ई अगर नाइन्टी होगा।
आ, ये नहीं ये नाइन्टी होगा तो ये क्रिटिकल होगा ना। ये नाइन्टी होगा तो ये क्रिटिकल होगा। ये क्रिटिकल तो क्रिटिकल आई की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। आंसर तो सही बता रहे हो। साइन आई बट कैसे इसको फाइंड किया तुमने? Sine i is equal to mu into sine A minus theta C A minus theta C तो इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा। I sine i is equal to mu mu is equal to root seven by three और साइन थीटा सी की वैल्यू हम जानते हैं। Sine theta C is equal to one by mu तो वन बाई म्यू का मतलब है कि ये है वन और ये है mu mu is equal to root seven by three sorry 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 one by mu तो वन बाई म्यू अगर पुट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? Root seven root three by seven root three by seven ठीक है? तो अगर राइट एंगल ट्रायंगल हम ऐसे देखते हैं तो ये हो जाएगा रूट थ्री ये हो जाएगा रूट थ्री और ये हो जाएगा रूट सेवन तो ये क्या हो जाएगा? Square three seven minus three four four का रूट ये हो जाएगा टू। तो sine sine A A minus B तो sine A cos B sine A cos theta C minus cos A sine theta C इसको जो है पुट कर देना है। साइन आई की वैल्यू देखते हैं इसमें आंसर आ रहा है। थोड़ा सा कैलकुलेट करोगे भाई, आंसर तो शायद उसने सही दिया है। Sine i is equal to root seven by root three sine A sine A is equal to sine sixty sine sixty का मतलब होगा root three by two into cos theta C cos theta C यहाँ से देखेंगे, ये थीटा सी है तो root two by root seven cos theta C two by root seven root seven minus cos A cos sixty degree cos sixty degree one by two into sine theta C sine theta C is equal to root three by root seven तो root three by root seven ऐसा। तो ये root three by root seven जो है देखो कैंसिल आउट हो जाएगा। Root three by root seven यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, ये हो जाएगा one one minus one by two sine i is equal to one by two sine i is equal to one by two i is equal to thirty degree.
ये एंगल होना चाहिए यहाँ से। तो एंगल ऑफ़ डेविएशन कितना हो जाएगा? आई आई माइनस तो मिनिमम एंगल ऑफ़ डेविएशन इस केस में, इस एंगल के लिए मिनिमम एंगल ऑफ़ डेविएशन कितना हो जाएगा? डेल्टा जो मैक्सिमम होगा, वो delta is equal to I I plus E minus A था तो ये हो जाएगा थर्टी प्लस ई है नाइन्टी माइनस सिक्सटी तो यहाँ से आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी डिग्री हो जाएगा एंगल ऑफ़ डेविएशन। समझ पाए इसको? बताओ अभी। नहीं। पहला था कंडीशन यहाँ पे था कि सेकंड फ़ेज़ पे जो है वो टीआईआर होना चाहिए। RefraCTION होना चाहिए। RefraCTION होना चाहिए मतलब टीआईआर नहीं होना चाहिए। टीआईआर नहीं होने के लिए एंगल जो है वो क्रिटिकल से कम होना चाहिए। और कम क्या मैक्सिमम कितना हो सकता है? क्रिटिकल के बराबर हो सकता है। उसको हमने पुट कर दिया और फिर उसको इवेलुएट करते गए तो हमारे पास एंगल ऑफ़ इंसिडेंस की वैल्यू आई। एंगल ऑफ़ इंसिडेंस को पुट कर दिया यहाँ पे तो हमारे पास डेविएशन की वैल्यू आ गई आई प्लस ई माइनस ए ठीक है? तो साइलेंस का मतलब ये है कि समझ गए। क्यों? अंकित है? हाँ।
जी सर।
ठीक है। तो अब ये डेल्टा वाला ग्राफ याद है कि डेल्टा का ग्राफ होता था एंगल ऑफ़ डेविएशन का, कैसे टाइप का ग्राफ होता है? ऐसा टाइप का होता है, यहाँ से ये ये ऐसे, ऐसा टाइप का ग्राफ होता है। Delta versus angle of incidence, delta versus I, यहाँ से ये एंगल ऑफ़ इंसिडेंस है। ये एग्जैक्टली सिमेट्रिकल नहीं होता है, ये मिडिल पॉइंट नहीं होता है, ये जो है मिनिमम डेल्टा है, ये जो है मैक्सिमम डेल्टा है, ये मिनिमम डेल्टा है। इस पॉइंट पे I is equal to E है। यहाँ पे जो है वो था आई मिनिमम, आई मिनिमम यहाँ पे, और ये क्या है, जो आई की वैल्यू है वो 90 डिग्री है। तो यहाँ से देखोगे कि अगर इस एंगल से छोटा हो गया, थोड़ा सा भाई दिमाग दिमाग पे अपने ज़ोर डालो, थोड़ा सा दिमाग पे ज़ोर डालो, हालाँकि इसकी ज़रूरत नहीं है बट फिर भी, कि अगर ये आई इससे कम हो गया, आई अगर इससे कम हुआ, आई तुमने डिक्रीज किया तो ई बढ़ जाएगा। यहाँ से देखो इस इक्वेशन से रिवर्स है ना, तो अगर आई हमने फर्दर डिक्रीज किया तो ई फर्दर बढ़ जाएगा। ई इंक्रीज होने का मतलब क्या है, ये लाइट इसी मीडियम में वापस आ जाएगी, तो टी I R हो जाएगा, RefRACTION होगा ही नहीं। मतलब हम, हमें किसी मिनिमम एंगल ऑफ़ इंसिडेंस के पहले ये REFRACTION के केस में डेविएशन है, तो इसीलिए जीरो से आई मिनिमम तक हमें कुछ मिलेगा ही नहीं। कल बताया था कि एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू जीरो से 90 डिग्री होती है, हम वो ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं, बट जीरो से आई मिनिमम से ये ग्राफ क्यों स्टार्ट हो रहा है? क्योंकि जीरो से आई मिनिमम तक हमें कुछ नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि दूसरे सरफेस से रे बाहर नहीं जाएगी, इसलिए जीरो से आई मिनिमम तक का ग्राफ गायब है। आई मिनिमम से जाके ना-, 90 तक हमें मिलेगा, बीच में कहीं पे एक मिनिमम वैल्यू मिलेगी जो A by two R by two वो सारा कुछ है। ठीक है, सो ये है। नेक्स्ट हम इसमें, तो ये था angle of deviation, minimum angle of deviation. अब जो इसकी जो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन है वो है डिस्पर्शन। डिस्पर्शन होता क्यों है? डिस्पर्शन जो है, dispersion is the splitting of light. Dispersion is the splitting of light into constituent colours. Constituent colours में कि कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स हैं कई सारे, तो वो जो है अपने कंपोनेंट कलर्स में ब्रेक होना ही होता है डिस्पर्शन। डिस्पर्शन का रीजन क्या है? डिस्पर्शन का रीजन है एक जो है कॉशी इक्वेशन होता है। कॉशी इक्वेशन, कॉशी ने जो है ये कहा था कि, अ, जो कोई भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड करता है और उसकी डिपेंडेंसी एस टाइप की है, A plus B lambda square plus C by lambda four, ऐसे ऐसे करके। तो मिनिमम जो है हम इतना कंसिडर कर सकते हैं। और ये, आ, ये स्टार्टिंग में भी अभी बताया था कि जो म्यू है वो directly proportional to one by lambda था। मतलब डिफरेंट डिफरेंट कलर के लिए सेम PRISM अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिखाएगा। डिफरेंट कलर के लिए सेम PRISM अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिखाएगा। ग्लास का PRISM है वही है, लेकिन अगर वो लाइट कलर के लिए कुछ अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, रेड, अ, रेड कलर के लिए कुछ अलग, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, वो वेवलेंथ के ऊपर डिपेंडेंट होगी। तो यहाँ से देखो delta is equal to mu minus one into A था, mu minus one into A था, तो इसमें इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वेवलेंथ के। तो लैम्डा की, अ, अगर रेड की वेवलेंथ ज़्यादा होगी वॉलेट से तो उसका म्यू जो है वो कम होगा वॉलेट से, म्यू कम होगा तो इसकी जो डेल्टा रेड की होगी वो कम होगी और वॉलेट का डेविएशन ज़्यादा होगा। तो जब अलग-अलग डेविएशन सफ़र करेंगे तो जो लाइट है वो अपने उससे डिस्प्लिट हो जाएगी कि वाइट लाइट अगर यहाँ पे इंसिडेंट होती है, वाइट लाइट अगर यहाँ से इंसिडेंट होती है तो ये जो है स्प्लिट होगी। सबसे ज़्यादा स्प्लिटिंग इसकी हो जाएगी, डेल्टा इसका ज़्यादा होगा, मतलब यहाँ पे ऐसे ये वॉलेट आ जाएगा नीचे और रेड का डेविएशन कम होगा तो ये रेड ऊपर रहेगा और इसके बीच में जो है सारे कलर्स ऐसे होंगे। तो यहाँ पे हमें तुम्हारा फेवरेट विबग्योर मिल जाएगा, विबग्योर। तो ये है वाइट।
वाइट लाइट PRISM पे स्प्लिट हो गए अलग अलग एंगल पे इनकी स्प्लिटिंग हुई। क्यों? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वेवलेंथ के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर ऐसा देता क्वेश्चन कि if refractive index is independent of refractive index is independent of wavelength तो इसमें से कौन कौन से फिनोमेना नहीं होंगे? रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन और डिस्पर्शन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन तो कौन सा फिनोमेना नहीं होगा? कौन सा फिनोमेना नहीं होगा भाई? अगर वेवलेंथ के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होगी तो बताओ, संस्कृति।
रिफ्लेक्शन
रिफ्लेक्शन
नहीं नहीं refraction
reflection refraction dispersion
Disperse.
Dispersion.
dispersion ही होगा और क्या? वही तो पढ़ रहे हैं हम लोग कि अगर वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड नहीं करेगी तो सब कलर के लिए म्यू सेम होगा। जब सब कलर के लिए म्यू सेम होगा तो डेल्टा सेम होगा। भाई रिफ्लेक्शन में तो कहीं म्यू का रोल था नहीं। रिफ्लेक्शन तो रिफ्लेक्शन है, रिफ्रैक्शन में भी कहीं था नहीं। रिफ्लेक्शन में ठीक है, लाइट तो डेविएट होगी, हर कलर की लाइट सेम डेविएशन होगी, पर डिस्पर्शन हमें मिलेगा ही नहीं। डिस्पर्शन मिलेगा ही नहीं, ये दोनों सेम हो जाएँगे तो हम कलर को स्प्लिट नहीं कर पाएँगे। आई बात समझ में? तो ये तो ये हमें मिल जाएगा, ये ऐसे जो है विबग्योर विबग्योर मिल जाएगा, सेवन कलर्स मिलेंगे।
यस सर.
तो इसमें इस ओरिजिनल डायरेक्शन से सबसे ज़्यादा डेविएट हुआ वॉयलेट और सबसे कम डेविएट हुआ रेड। तो ये हो जाएगा डेल्टा रेड और ये हो जाएगा डेल्टा वॉयलेट। तो जो नेट डेविएशन होगा, जिसको हम बोलेंगे angular dispersion, angular dispersion theta is equal to delta violet minus delta red. ये हो जाएगा म्यू वी. यहाँ पे स्मॉल एंगल PRISM के लिए अप्लाई करेंगे तो mu V minus mu R. कौन सा फॉर्मूला यूज किया? Delta is equal to mu minus one into A. यहीं पे वॉयलेट वॉयलेट के लिए पुट करेंगे, रेड रेड के लिए पुट करेंगे, डिफरेंस लेंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आ जाएगा। अब एक होता है mean deviation. Mean deviation, mean किसके लिए हम डिफाइन करते हैं? मीन जो है वो येलो के लिए डिफाइंड है, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि सर मिडिल में तो ग्रीन होगा ना, ग्रीन नहीं, येलो के लिए डिफाइंड है डेल्टा मीन। अब वो डेल्टा मीन क्या होगा? वो डेल्टा मीन हो जाएगा डेल डेल वाई, और उसको हम फाइंड करते हैं mu Y minus one into A से। और जनरली जो है म्यू वाई गिवन होता है, अगर refractive index of yellow colour given नहीं है तो हम उसको कैसे फाइंड करेंगे? उसको हम ऐसे फाइंड कर सकते हैं ऐड करके कि जो रेड के लिए होगा प्लस जो वॉयलेट के लिए होगा डिवाइडेड बाई टू कर देंगे।
तो अब डिस्पर्सिव पावर मेजर होता है which is omega omega is equal to dispersive power dispersive power कि इसके रिस्पेक्ट में मीन के रिस्पेक्ट में दोनों साइड कितना डिस्पर्शन हो रहा है, उसका डिस्पर्सिव पावर उतना ज़्यादा होगा। क्या हो जाएगा? Angular dispersion by mean deviation ये क्या है? Angular dispersion angular dispersion by mean deviation ये हो जाएगा mean deviation mean deviation angular dispersion by mean deviation तो एंगुलर डिस्पर्शन का फॉर्मूला पुट कर देंगे, ये ए कैंसिल आउट हो जाएगा mu v minus mu r divided by mu y minus one ये हो जाएगा इसका डिस्पर्सिव पावर तो पहला तो इसमें तुम्हें क्वेश्चन ही आएगा जो कि डायरेक्ट गिवन होगा कि भाई इसका बताओ डिस्पर्सिव पावर बता दो, ये बता दो। जैसे मान लो एक कैलकुलेशन कोई बता पाएगा जल्दी जल्दी तो उसको हम लिख लेते हैं। ये ये टर्म्स जानना ज़रूरी है, ये डिस्पर्सिव पावर ओवर के, कि क्या होता है। एंगुलर एक डिस्पर्शन होता है, कितने एंगल में स्प्रेडिंग है, वो हो गया angular dispersion. Suppose refractive index of glass for red colour mu r is equal to 1.5 है, mu r is equal to 1.5 and mu violet is equal to 1.6 ये क्या हो जाएगा भाई? म्यू येलो क्या होगा? जल्दी बताओ। Yellow, mu yellow yellow colour के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, येलो कलर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अरे क्या कर रहे हो? अभी तो बताया ना, mu v plus mu r by two. ऊपर देखो,
One point five five.
हाँ one point five five, this plus this by two, तो one point five plus one point six divided by two, ये हो जाएगा one point five five.
One point five five.
What is dispersive power? Dispersive power बताओ, डिस्पर्सिव पावर
Sir zero point one eight.
हाँ zero point one eight. Mu v minus mu r, बस इसको पुट करना है। ये बोल रहा हूँ कि डायरेक्ट टाइप के क्वेश्चन इस पे रहेंगे, फॉर्मूले बेस्ड। तो mu v minus mu r, mu v है one point six minus one point five divided by one point five five minus one, यही वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है, इसको पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा zero point one eight. Zero point one eight is the dispersive power, ये हो जाएगा डिस्पर्सिव पावर।
तो ये इसका डिस्पर्शन और डेविएशन था, ठीक है। डिस्पर्शन था, डेविएशन था, डिस्पर्सिव पावर था, एंगुलर डिस्पर्शन था, मीन डेविएशन था, और तुमको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के भी एक क्वेश्चन बता दिया इसमें, ठीक है। Minimum deviation, minimum deviation, T I R इसमें कैसे एप्लीकेबल होगा, फिर LENS वेंस का भी बता दिया। किसी को कोई डाउट कंफ्यूजन नहीं है तो ठीक है। एक इसमें क्वेश्चन पूछता हूँ कि कुछ ये मान लो टाइम है अपने पास तो कुछ क्वेश्चन अटेंड कर लेते हैं कि ये मान लो एंगल ऑफ PRISM है, इसको सिल्वर कर दिया गया। Find the angle of incidence for which light ray retraces its path. Refractive index mu है। Find angle of incidence for which light ray retraces its path. बताओ भाई, लाइट को अपने पाथ को रिट्रेस करने की क्या कंडीशन हो सकती है? क्या कंडीशन समझ में आ रहा है किसी को? हम्म, हम्म, हम्म। रिट्रेस करने के लिए एग्जैक्टली यहाँ पे किस टाइप का इंसिडेंस हो,
नॉर्मल।
नॉर्मल इंसिडेंस हो। अगर यहाँ पे नॉर्मल इंसिडेंस होगा तो यहाँ पे कौन सा क्या था, R2 था। R2 क्या हो जाएगा, नॉर्मल इंसिडेंस का मतलब R2 is equal to zero.
Zero.
R2 zero है मतलब R1 plus R2 is equal to A था, तो R1 की वैल्यू हो गई A, R1 is equal to A. R1 अगर A हुआ तो ये I, I की वैल्यू क्या आई, sine I is equal to mu into sine A. तो हम I की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेंगे, वैल्यूज दी गिवन होगी तो कैलकुलेट हो जाएगा म्यू साइन ए, ठीक है। ऐसे हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। आ, एक और क्वेश्चन देता हूँ, एक और क्वेश्चन भी है और वो मेथड भी है। जैसे मान लिया कि ये क्वेश्चन है LENS के ऊपर, ये कॉन्वेक्स LENS है, कॉन्वेक्स LENS और यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है।
ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है, ये स्क्रीन है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। ये ऑब्जेक्ट और स्क्रीन के बीच में सेपरेशन फिक्स है, सेपरेशन फिक्स है, डी है, इसकी फोकल लेंथ एफ है। तो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये दिया हुआ है कि दो डिफरेंट पोजीशन के लिए इस स्क्रीन पे हमें इमेज मिलते हैं। क्या गिवन है कि दो डिफरेंट पोजीशन के लिए हमें यहाँ पे इमेज मिलते हैं। अब वो दो डिफरेंट पोजीशंस के लिए हमें इमेज मिलते हैं इस स्क्रीन पे, तो हमें वो बताना है। मान लिया कि वो है x1 और x2, कि मान लिया कि एक बार LENS यहाँ पे रखा हुआ है, LENS यहाँ पे रखा हुआ है, तो उसकी इमेज मिल गई हमको, वो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट की जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वो मिल गया हमें x1, और जो दूसरी है वो हमें मिल गई, दूसरी पोजीशन कुछ है वो पोजीशन हमें मिल गई x2। तो ये x1 और x2 है। तो इस x1 x2 को यूज करके हमें इसका फोकल लेंथ बताना है। इस मेथड का नाम है डिस्प्लेसमेंट मेथड। डिस्प्लेसमेंट मेथड। तो ये डिस्प्लेसमेंट मेथड क्या करते हैं? डिस्प्लेसमेंट मेथड लैब में यूज होता है to find the focal length of the lens. Focal length किसका? ओनली कॉन्वेक्स का। क्यों केवल कॉन्वेक्स का? क्योंकि कॉन्वेक्स रियल इमेज बनाता है। कॉन्केव में क्या खराबी है? कॉन्केव जो है वर्चुअल इमेज बनाता है। तो क्या हो गया, वर्चुअल इमेज को हम स्क्रीन पे नहीं ले पाएँगे, इसीलिए हम एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाएँगे। तो ये कॉन्वेक्स के लिए होता है। तो हम मान लेते हैं इसमें कि देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसका यूज है फोकल लेंथ फाइंड करने के लिए। तो ऐसे हम देख लेते हैं कि इस, अ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है you, object distance अगर u है तो ये जो है d माइनस you है, और इसको हम पुट कर देते हैं one by v minus one by u is equal to one by f. One by v कहाँ पे इमेज फॉर्म हो रहा है, वो है d माइनस you, और माइनस ऑफ ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, वो है माइनस you पे, रियल है, कॉन्वेक्स है, फोकल लेंथ ऐसा हो गया। तो ये हो गया one by d minus u plus one by u is equal to one by f. तो ये हो जाएगा u plus d minus u divided by u into d minus u is equal to one by f. U u cancel, u u cancel, तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, d f, d f is equal to U D minus U square. तो यहाँ पे ये देखो खास बात ये है कि u के टर्म्स में हमें क्वाड्रेटिक मिल गया, u के टर्म्स में हमें क्वाड्रेटिक मिल गया, और वो हो जाएगा u square minus d u plus d f is equal to zero. तो u के दो रूट मिलने के लिए, u के दो रूट मिलने के लिए इस क्वाड्रेटिक का जो डिस्क्रिमिनेंट है वो greater than equal to zero होना चाहिए। डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है? B square minus four A C मतलब हम क्या अप्लाई कर देंगे? यहाँ पे बी क्या है? बी की जगह माइनस डी तो D square minus four D F should be greater than equal to zero for two values for two values of देखो ध्यान से समझना है, कुछ टेंशन नहीं लेना है कि हमने लिख लिया, अभी यू में क्वाड्रेटिक बन गया मतलब दो तो मिलेंगे you one you to यही क्वेश्चन में बात हो रही थी, दो पोजीशन के लिए हमें इमेज मिल रहा था। ऑब्जेक्ट इमेज नहीं मूव कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट और स्क्रीन नहीं मूव कर रहा, वो वही है, लेंस खिसका रहे हैं हम लोग तो दो पोजीशन पे हमें यहाँ पे इमेज बन रहा है। तो इसके लिए क्या हो गई कि देखो डी को हम ऐसे कॉमन ले लेते हैं, d minus four F greater than equal to zero तो इसको अगर ध्यान से देखोगे तो ये समझ में डी तो हमेशा ग्रेटर देन ज़ीरो है, यही क्वांटिटी क्या होनी चाहिए, d should be equal greater than और equal to four F. Equal के केस में क्या होगा, इक्वल के केस में डी जो है वो फोर एफ़ के बराबर होगा, मतलब ऑब्जेक्ट और इमेज और दोनों कैसे हैं, रियल हैं। रियल ऑब्जेक्ट और रियल इमेज के बीच में मिनिमम गैप कितना हो सकता है, फोर एफ़। मतलब अगर हमें एक ऑब्जेक्ट का रियल इमेज चाहिए तो हमें ये गैप फोर एफ़ तक रखना चाहिए या फोर एफ़ से ज्यादा होना चाहिए, नहीं तो रियल इमेज नहीं बनेगा। यहाँ का कंक्लूजन ये है। तो तुम्हें क्वेश्चन अगर ऐसे आता है कि what is the minimum distance between real object and real image for a lens, तो वो क्या हो जाएगा, फोर एफ़। तो अब वहाँ से वो u one u two find कर पाओगे, u one u two, u one u two यहाँ से आ जाएगी, क्या है, u one is equal to u one इस क्वांटिटी का root d plus minus b square, b square minus four A C, तो ये हो जाएगा d square minus four D F divided by two, ये हो जाएगा यू, यू के रूट्स, एक बार ये हो जाएगा, एक बार ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे दो हो जाएँगे u one u two, u one की value d minus square root of d square minus four D F divided by two, और you to की वैल्यू हो जाएगी d plus square root of square root of d square minus four D F by two. तो अगर मान लो यहाँ से दो पोजीशंस हमें गिवन है, दो पोजीशंस अगर तुम्हें दे दिया कि भाई इस कोई कॉन्वेक्स लेंस है और वो डिफरेंट पोजीशंस के लिए इमेज बना रहा है, तो फाइंड द फोकल लेंथ. तो क्या इस फॉर्मूले को देख के कहीं से फोकल लेंथ हम एलिमिनेट कर सकते हैं कि ये हमारे क्या है, दो पोजीशंस हैं। तो अगर दिया हुआ है कि दो पोजीशंस तुम्हें गिवन है कि भाई आ, ये पोजीशंस हैं x1 और x2 दो पोजीशंस हैं जिसके लिए दो इमेजेस फॉर्म कर रहे हैं, then find the focal length. तो क्या इस इक्वेशन को देख के हम फाइंड कर सकते हैं फोकल लेंथ? इस इक्वेशन को देखो, इसको देखो, ये जो है गैप पोजीशंस में जो गैप है, क्या इसको सब्ट्रैक्ट करने से हमारा आ, हाँ सब्ट्रैक्ट करने से कौन सा ज़्यादा होगा? U2 की वैल्यू ज़्यादा है तो हम मान लेते हैं कि u2 दो पोजीशंस हमें आ गई u1 and u2 क्या करेंगे? U1 minus U U two minus U one कर देंगे, वो कितना आ जाएगा? U two minus U one is equal to small d gap between two two positions तो ये देखो डिफरेंस लोगे तो क्या ये हो जाएगा? हम्म देखो माइनस करोगे ये टू आ जाएगा। तो यहाँ से फोकल लेंथ आ जाएगी। फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी? फोकल लेंथ हो जाएगी डी स्क्वायर कर दोगे D square is equal to D square minus four D F so focal length is equal to d square minus d square divided by 4d d d square. ऐसे तो मैं दे दिया कि दो पोजीशंस हैं, एक बार 60 सेंटीमीटर पे हमें मिल रहा है, एक बार 20 सेंटीमीटर पे मिल रहा है है ना? Then find the focal length तो तुम्हें क्या लेना ये स्मॉल डी क्या है? The difference between two position 60 minus twenty हो जाएगा 40 फिर स्क्रीन का डी दिया हुआ रहेगा, उन दोनों को यूज़ करके हम फोकल लेंथ फाइंड कर लेंगे। तो इसका नाम है, ये जो है मेथड इसका नाम है डिस्प्लेसमेंट मेथड और ये डायरेक्टली ऐसे कई बार क्वेश्चन आ जाता है तो इसको याद रख लेना है, इसके रिजल्ट्स याद रख लेने हैं कि फोकल लेंथ का फॉर्मूला क्या होगा यू का फॉर्मूला क्या होगा मिनिमम सेपरेशन क्या होगी, कैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता है, क्यों कॉन्वेक्स के लिए यूज़ करते हैं, ये सारा कुछ सब कुछ। ठीक है? समझ गए?
यस।
तो इतने सारे पॉइंट्स थे भाई। अब उसके अलावा ये जो है ऑलमोस्ट जो है ये सारे की पॉइंट्स थे। अब इतने पे क्वेश्चन थोड़ा अप्लाई कर पाओगे तो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे, कोई सा भी क्वेश्चन। बाकी तो स्पेसिफिक स्पेसिफिक बहुत सारे सिचुएशन के लिए बहुत सारे फॉर्मूले हैं, वो सब के पीछे नहीं जाना है। जैसे स्फेरिकल के लिए बेसिक था, अब स्फेरिकल वाले से ही LENS के फॉर्मूले डिराइव्ड हैं, LENS का फॉर्मूला हमारे पास पता है, उसका पावर ओवर पता है, सब कुछ। लेटरल शिफ्ट है तो हमने सारे एलिमेंट कवर कर लिए, glass prism, glass slab, reflection, refraction, total internal reflection, wavelength के ऊपर डिपेंडेंसी, डिस्पर्शन क्या है, स्फेरिकल सरफेस क्या है, कॉन्वेक्स LENS, कॉम्बिनेशन, सिल्वरिंग, बहुत सारे चीज़ें कवर हो गई हैं। जैसे ऑलमोस्ट तुम्हारे क्वेश्चंस जो हैं काफ़ी कुछ कवर हो जाएँगे। डेविएशन वेविएशन का भी जो पॉइंट्स बताया बहुत यूजफुल है। तो आज इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में आगे बढ़ेंगे।